फ्रेंड्स, मैं हूं Sneha, welcome to my channel for you and your child. किसी भी स्कूल में एडमिशन के लिए Entrance test देना होता है और क्लास फाइव में एडमिशन के लिए जनरली तीन सेक्शन का एग्ज़ाम होता है, मैथ्स, इंग्लिश और हिंदी। मैथ्स और इंग्लिश के लिए मैंने एक वर्कशीट ऑलरेडी शेयर किया हुआ है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ हिंदी का एक वर्कशीट जो उन बच्चों को काफ़ी हेल्प करेगा जो किसी भी स्कूल में क्लास फाइव में एडमिशन के लिए टेस्ट देने वाले हैं। इस वर्कशीट को देखिए और इस तरह की वर्कशीट ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करने की कोशिश कीजिए जिससे आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो। एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस पूछा जाता है, जो syllabus होता है, वो बेस्ड होता है क्लास फोर्थ के syllabus पर। इसलिए जो कुछ भी आपने क्लास फोर्थ में पढ़ाई की है उस सब्जेक्ट के कॉन्सेप्ट अगर आपके अच्छे से क्लियर हैं तो किसी भी स्कूल का Admission Test निकालना आपके लिए आसान रहेगा। तो चलिए देखते हैं वर्कशीट, जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा किस तरह से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पेपर आता है। ये क्वेश्चन पेपर मैंने बनाया है 25 मार्क्स का और हर एक सवाल के आगे मार्क्स लिखे हुए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, अपठित गद्यांश को पढ़कर उत्तर दीजिए। ये कॉम्प्रिहेंशन का पैसेज है जिसमें एक छोटा सा पैराग्राफ दिया गया है चार मार्क्स का और उसे रीड करके बच्चों को दिए गए क्वेश्चन के आंसर्स लिखने हैं। मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि बच्चों को रीडिंग ज़्यादा से ज़्यादा करनी चाहिए जिससे उनकी वोकेबुलरी और कॉम्प्रिहेंशन स्किल मजबूत होगा, और ख़ासकर हिंदी में, क्योंकि बच्चे स्पेलिंग्स मिस्टेक्स काफ़ी करते हैं, इसलिए ज़रूरी है कि इंग्लिश के साथ साथ बच्चे हिंदी में भी रीडिंग ज़्यादा से ज़्यादा करें। क्वेश्चन नंबर टू है, लिंग बदलें। दो मार्क्स का सवाल है, चार क्वेश्चन हैं। पुरुष, तो इसका आंसर होगा महिला, मोर, मोरनी, मुर्गा, मुर्गी, गायक, गायिका। क्वेश्चन नंबर थ्री, सही सर्वनाम शब्द चुनकर लिखिए। कुछ सर्वनाम शब्द लिखे हुए हैं और नीचे चार सेंटेंस दिए गए हैं और उस दिए गए रिक्त स्थान में कौन सा सर्वनाम सही बैठेगा उसे समझकर लिखना है। पहला है, डैश किस कक्षा में पढ़ते हैं। आंसर होगा आप किस कक्षा में पढ़ते हैं। बाजार से डैश खरीदा, बाजार से क्या खरीदा। डैश जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। डैश मेरी किताब नहीं है, यह मेरी किताब नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित शब्दों का बहुवचन लिखिए। मछली, मछलियाँ, छात्रा, छात्राएं, जीव, जीवों, नदी, नदियाँ।
किसी भी प्रश्न का उत्तर लिखते वक्त स्टूडेंट स्पेलिंग पर ज़रूर ध्यान दें, क्योंकि ये तो उनको याद रहता है कि मछली का बहुवचन होगा मछलियाँ, ये बहुत आसान है, छात्रा का छात्राएं, लेकिन हो सकता है वो स्पेलिंग मिस्टेक्स कर दे जिसकी वजह से उनके मार्क्स कट सकते हैं। इसलिए लिख कर प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित विशेषण शब्दों का वाक्य में सही प्रयोग करें। दिए गए शब्द विशेषण है और उनका वाक्य में प्रयोग करना है। जैसे चतुर का हो सकता है, श्याम एक चतुर बालक है। बहादुर, मैं एक बहादुर लड़की हूँ। मीठा, आम बहुत मीठा है। बूढ़ा, अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ। फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, जिससे उन सारे स्टूडेंट्स की हेल्प हो पाए जो किसी भी स्कूल में क्लास फाइव का Admission Test देने जा रहे हैं। अगर ये वर्कशीट पसंद आ रही है तो इसका पीडीएफ आप अपने ईमेल पर पा सकते हैं। उसके लिए आपको ईमेल करना होगा sneha smriti Sethi two thousand nineteen at the rate Gmail dot com पर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर, क्रिया के सही रूप लिखकर वाक्य पूरा करें। क्रिया शब्द ब्रैकेट में लिखा हुआ है और एक सेंटेंस दिया हुआ है। दिए गए वाक्य के आधार पर क्रिया का कौन सा रूप वहां पे यूज होगा वो आपको लिखना है। सरिता ने रोटी डैश, क्रिया शब्द है खाना, सरिता ने रोटी खाई। माँ बच्चे को दूध डैश है, माँ बच्चे को दूध पिलाती है। वह मछली डैश रहा है, क्रिया शब्द है पकड़ना, तो आंसर होगा वह मछली पकड़ रहा है। वह प्रतिदिन फुटबॉल डैश है, क्रिया शब्द है खेलना, वह प्रतिदिन फुटबॉल खेलता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित शब्दों का विलोम शब्द लिखें। विलोम शब्द यानी उल्टे अर्थ वाला शब्द लिखें। निंदा, उसका उल्टा शब्द क्या होगा? प्रशंसा। सुपुत्र, कुपुत्र। बुद्धिमान, मूर्ख। उन्नति, अवनति। निम्नलिखित शब्दों के दो पर्यायवाची शब्द लिखें। पर्यायवाची शब्द मतलब समान अर्थ वाले दूसरे शब्द। जैसे बादल का होगा जलधर, जलद, घन। बादल को हम जलधर, जलद, घन के नाम से भी जानते हैं, तो ये पर्यायवाची शब्द है बादल का। कमल, जलज, नीरज, पंकज। कमल के दूसरे जो तीन नाम हैं वो ये हैं। आंख, नेत्र, नयन, लोचन। जंगल, उसके कौन से और पर्यायवाची शब्द हो सकते हैं? वन, विपिन, कानन। क्वेश्चन नंबर नाइन है, विराम चिन्ह लगाइए। चार शब्द दिए गए हैं और इसमें किसी भी तरह का पंक्चुएशन यानी विराम चिन्ह नहीं है और आपको सही स्थान पर कॉमा, पूर्ण विराम, इन्वर्टेड कॉमास, इन सारी चीज आपको सही जगह पर लगानी है। क्वेश्चन नंबर टेन है, फाइव मार्क्स का अनुच्छेद लिखिए, कम से कम छह लाइन लिखना है आपको।
अनुच्छेद यानी पैराग्राफ लिखना है। एग्जामिनेशन में कोई भी टॉपिक दिया जा सकता है, इसलिए आप छोटे-छोटे पैराग्राफ लिखने की प्रैक्टिस ज़रूर करें। जैसे इस क्वेश्चन में दिया गया है, दो ऑप्शन आपके पास है, जब मेरी स्कूल बस छूट गई या फिर मेरा प्रिय खेल। ये दो टॉपिक में से जिस भी टॉपिक में आप कंफर्टेबल हैं उस पर आपको पैराग्राफ लिखना है। तो फ्रेंड्स, ये था एक हिंदी का वर्कशीट जो किसी भी बच्चे के लिए Admission Test की तैयारी करने में काफ़ी हेल्प करेगा। तो Class 5 Admission Test के लिए इंग्लिश और मैथ्स की जो वर्कशीट मैंने अपलोड की है उसके भी वीडियोस आप ज़रूर देखें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगी। इसी आशा के साथ मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस जरूर करें जिससे आपको मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you so much for watching this video.